बंडारा जुले की लोक प्रिय विधायक नरेंद्रु भोंडेकर का जन्म दिन एक आक्रमक बहु आयामी नीता भोंडेकर के जन्म दिन पर रक्तिदान शिविर 22 स्थानों पर किया गया रक्तिदान शिविर विधायक ने जन्म दिन पर भी की जन्ता की सेवा जन्म दिन पर अनोखी पहल जन्ता की सीवा में हमेशा तत पर रहने वाले भावी नेता, मजदूर वर्ग, किसान वर्ग व अन्य लोगों के लिए काम करने वाले भंडारा जिले के विधायक नरेंद्रु भोंडेकर इनका जन्म दिन आज 26 जुन 2020 इस अवसर पर जिले में 22 थानों पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया है बताय जा रहा है कि करीबन हजार लोगों ने इस रक्तदान शिविर में हिस्सा लिया जहां अन्य लोग अपने जन्म दिन पर हजारों रुपई खर्श करते हैं वही नागरिकों के चहिते विधायक नरेंद्र भोंडेकर ने जन्ता के स्वास्त को प्राथमिक्ता देते हुए रक्तदान शिविर आयोजित कर मिसाल पेश की है इनके इस कारी के सराना हर भंडारा वासी कर रहा है राजी की बलड बैंकों में रक्त की कमी है इसे ध्यान में रखते हुए विधायक भूंडेकर ने अपने जन्म दिन के अउसर पर आदर्श नागरिक के रूप में भोवे रक्तदान शिविर आयोजित किया इस रक्तदान शिविर में नागरिको वक कारी करताओने रक्त देकर सहभा किया या विबागात सुद्धा आज भवे दिव्या सब ब्लड डोनेट कैम जे आयोजित करने तालेला है अशे पस्तिस ठिकानी ब्लड डोनेशन सब कैम आयोजित के लला है वो आमचे टार्गेट आहे हजार बैक चावर परंत ब्लड डोनेट जाला पाईजे नरिंद्रपा οां बोंडेकर दुसरेंदा या ठिकानी बंडराविधान सब ला निवडूनाले तांचा जे कारेशाईली आहे इवाहे तडफदार आहेत गरीबारना मदद करनारे आशे कारे आहेत कोरोना या काडत तैनी बंडराविधान सब लान्सित अशे अमुल्य भरपूर काम केले तैनी प्रत्तिक गरिप कुटुम्बाना कीट वाट पाचे सुद्धा काम केले लाहे यान अंतर सुद्धा अपन दोंबी समाज, नावी समाज अशे जे जूर वरगा है अशे लोकानना सुद्धा पुन्ना अजून आपन कीट वाटा पाचे काम सुरू करना राहोत तैन्चे मध्यमातून बंडर जिल्ल्या मदे बरपूर अशे कारिया जाले ले आएत वो करत आहोत कोरोना ग्रस्तान जे पीडी ताहे तैन्ना रक्ताची फार आवशकता आसते तैस अंदर बात अच वो उद्धव साइबांचा आदेशा नुसाराच आपन या टिकाने बलड डोनेट चाचा क्याम चा आवजिन के ले लाहे BS Crime India News की रोजाना खबरों के लिए यूटूब चैनल, वेबसाइट, फेस्बुक, ट्वीटर, इंस्टाग्राम पर लाइक, कमेंट और शेयर करें साथ ही यूटूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News आप को डाउनलोड कर रोजाना खबरों के लिए हमसे जुड़े रहे